जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूँ B.Sc Agriculture Hons का Second semester का जो पेपर होना है Fundamental Of Genetics का, तो उसके महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूँ। दोस्तों बहुत ही स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे थे कि सर जेनेटिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइए, तो च-, चलता हूँ क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। उससे पहले आप सब लोग पहले वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलता हूँ क्वेश्चन नंबर एक की तरफ कि एक जीव के आनुवांशिक पदार्थ में अचानक परिवर्तन के कारण उपार्जित भिन्नता क्या कहलाती है? तो उत्परिवर्तित कहलाती है। ऑप्शन, अ, सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, एक बहुगुणित जो विभिन्न स्रोतों जैसे विभिन्न जातियों के गुणसूत्र सेट कहला रखता है तो कहलाता है, तो क्या कहलाता है? बहुगुणिता कहलाता है। ऑप्शन डी इसका राइट रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इधर साइड में आप देख लेते हैं कि, अ, पत्तीदार फसलें जैसे पालक, अमरैंथस, स्पाइनेस हैं तो क्या हैं? परपरागित फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आधुनिक संकर टी रोजेज निम्न में से के-, किस संकरण के द्वारा उत्पन्न हुई है? तो संकर प-, परपेचुअल्स और फ्लोरीबंडा से उत्पन्न हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि अधिकतर कुकुरबिट्स में लिंग रूप होते हैं तो कैसे होते हैं? तो ये मोनोसियस होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट है। दोस्तों क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा क्योंकि जो इसमें क्वेश्चन बुक्स में मेरी दिए हुए हैं वो डबल लाइन में दिए हुए हैं, तो उनको मैं एक एक करके बता रहा हूँ, आप नोट करके लिखिएगा। चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ कि एफ वन संकर की जनकों के ऊपर श्रेष्ठता कहलाती है तो क्या कहलाती है? संकर ओज कहलाती है। नेक्स्ट इधर क्वेश्चन दिया हुआ है कि मेंडल को संलग्नता की समस्या का सामना नहीं करना पड़ा, यद्यप उनके द्वारा अध्ययन किए गए सात लक्षण कितने, अ, गुणसूत्रों पर स्थित हों? तो चार पर, तो ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है जेनेटिक्स वेरिएशन और कुल वेरिएशंस का अनुपात जो कि फेनोटाइप और जीनोटाइप के बीच के संबंध को निर्धारित करता है कहलाता है, तो क्या कहलाता है? इसे हेट्रोबेलिटी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि, अ, डुप्लीकेट जीन एक्शन में टेस्ट क्रॉस अनुपात होता है तो तीन अनुपात एक होता है। नेक्स्ट आता है कि डीएनए डुप्लीकेट्स, अ, की एक स्टैंड में ए अनुपात टी अनुपात, अ, दो है तो यूर, अ, पूरक स्टैंड में क्या अनुपात होगा? तो पूरक स्टैंड में जीरो पॉइंट फाइव का अनुपात रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है प्रजनन की मास पेडिग्री, अ, चयन विधि मुख्यतः किन फसलों में सुधार के लिए उपयोग में आती है? तो स्व निषेचित फसलों में आती है, ए ऑप्शन राइट रहेगा।
नेक्स्ट आता है जीन शब्द किसके द्वारा दिया गया? तो जीन शब्द है जोहनसन के द्वारा दिया गया, ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है डॉट में संकरण के लिए पुष्प का विगलन, विफलन आवश्यक है। तो सेल्फ पॉलिनेट्स पौधों में जो होता है पुष्प का विफलन जो होता है आवश्यक होता है, इमस्कुलेशन जिसे बोलते हैं इंग्लिश में। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। गेहूँ में, गेहूँ के भ्रूणपोष के में, में गुणसूत्र संख्या कितनी होती है? तो इंडोस्पर्म में जो होता है तिरसठ होता है। पूछ लेता है यदि गेहूँ में कितनी होती है तो छियालीस होती है। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। कोशिका द्रव्यी नरबंधता मुख्यतः किन फसलों में संकर बीज उत्पादन के लिए उपयोग में लाई जाती है? तो ये वेजी वेजिटेबली में लाई जाती है। नेक्स्ट आता है पौधों में लिंग किसकी, किसने खोजा? तो पौधों में लिंग जो है कैमेरेसियस ने खोजा था। नेक्स्ट आता है एक सिंगल जीन का बहुप्रवाह प्रभाव जो होता है क्या कहलाता है? तो बहुप्रभाविता कहलाता है। नेक्स्ट आता है किसने कुत्तों में कृत्रिम गर्भाधान में पिल्ला पैदा करने का तरीका खोजा? तो स्पाइलेंजी ने किया था, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है हेटेरोजाइगस लेकिन होमोजीनियस पॉपुलेशन का उदाहरण है तो कौन है? Hybrid variety, option C right है। नेक्स्ट आता है अनुजननवाद की धारणा किसने दी? तो अनुजननवाद की धारणा जो है वोल्फ ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज कब प्रकाशित हुई? तो अट्ठारह सौ उनसठ में ओरिजिन ऑफ स्पीसीज प्रकाशित हुई। नेक्स्ट आता है हेट्रोजाइगस लेकिन होमोजीनियस पॉपुलेशन का उदाहरण कौन है? तो ये दोस्तों हाइब्रिड वेराइटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक इन ब्रेड लाइन का ओपन पॉलिनेट्स वैरायटी के साथ संकरण कराया जाता है तो टॉप क्रॉस कहलाता है। नेक्स्ट आता है जननवाद किसने दिया? तो जननवाद जो है वीजमैन ने दिया था। नेक्स्ट आता है सेल लिंकेज थ्योरी किसने दी? तो ये सेल लिंकेज थ्योरी जो है विरकोव ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि प्रथम कृत्रिम संकर किसने बनाया था? तो थॉमस वेयरफाइल्ड ने, फेयर चाइल्ड जो थे उन्होंने प्रथम संकर को बनाया था। नेक्स्ट आता है गुणसूत्र किस अवस्था में ज़्यादा सांद्रित होते हैं, कंसंट्रे कॉन्डर्स कॉन्डेंस होते हैं तो एनाफेज अवस्था में होते हैं। नेक्स्ट आता है वैज्ञानिक आधार पर सिस्टमैटिक संकरण का कार्य किस वैज्ञानिक के कार्य के साथ हुआ है? तो कोलियोटर और निकोटिया निकोटियाना। नेक्स्ट आता है किस प्रावस्था में डीएनए का संश्लेषण होता है? तो एस प्रावस्था में डीएनए का संश्लेषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि डबल क्रॉस प्लान किसके द्वारा दिया गया? तो जोन्स के द्वारा दिया गया। नेक्स्ट आता है किस प्रावस्था में डीएनए का संश्लेषण होता है? तो इस प्रावस्था में होता है। और दोस्तों बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई भी मेरे पास जो है व्हाट्सएप पे कॉल नहीं करेगा, ओनली मैसेज करेगा, क्योंकि मेरे भी एग्ज़ाम चल रहे हैं तो एमएससी के, तो मैं भी प्रिपरेशन कर रहा हूँ इस टाइम पर, तो डिस्टर्ब उससे होता है, कोई भी कॉल ना करे, मैसेज का मैं हर मैसेज का जवाब देता रहता हूँ। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। ई कोलाई में वार्त वर्तुलाकार गुणसूत्र का विचार किसने दिया? तो कोरेंस ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है डीएनए डबल हेलिक्स में जी ए किसके बराबर होता है? तो सी टी के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हर्षी और चेज ने अपने प्रयोग में डीएनए को किसके लेबल किया तो किया था? तो थर्टी टू पी के लेबल के बराबर किया था। नेक्स्ट आता है डीएनए कण का अधिकतम शोषण किस वेवलेंथ पर होता है? तो 260 पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि डीएनए हेलिक्स के सिंगल टर्म में क्षारकों की संख्या कितनी होती है? तो 10 होती है। नेक्स्ट आता है ड्रोसोफिला में एक्स गुणसूत्र का 16 ए रीजन सामान्य आँख के लिए उत्तरदायी है। यदि इस रीजन का द्विगुणन हो जाता है तो यह किस तरह की आँख के लिए उत्तरदायी होगा? तो बर के लिए उत्तरदायी होगा। नेक्स्ट आता है जो डीएनए का कौन सा रूप सामान्य जीवित जीवों में पाया जाता है? तो बी रूप पाया जाता है। नेक्स्ट आता है डीएनए पॉलीमरेज प्रथम किसके द्वारा खोजा गया? तो ये कर, करिनबर्ग के द्वारा खोजा गया। दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से देखिएगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आने की पूरी संभावना रहेगी आपकी। तो चलता हूँ, ब्रिज बैकेज संयोग चक्र से उत्पन्न दो पुत्री कोशिकाएं होंगी, तो ऑप्शन इसमें सी सही है, द्विगुणन और न्यूनता। और दोस्तों बहुत स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि प्रीवियस ईयर का पे, क्वेश्चन पेपर लाइए, तो दोस्तों मेरे पास कोई भी जेनेटिक्स का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर नहीं है, इसलिए मैं नहीं ला पा रहा हूँ। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। बैक्टीरिया में डीएनए रेप्लिकेशन एंजाइम है, तो डीएनए पॉलीमरेज थर्ड है। नेक्स्ट आता है डी एडेनिन में राटोमेरिन शिफ्ट इसको किसके साथ जोड़ा बनाने में सहायक करेगा? तो साइटोसिन के साथ। नेक्स्ट आता है रेप्लिकेस के दौरान डीएनए को सिंगल स्टैंड बनाने रखने में कौन सा प्रोटीन काम आता है? तो ये single strand binding protein. Next question आता है मनुष्य में एक्स ओ व्यक्ति अपनी कोशिका में कितने बार बॉडी रखेगा? तो कोई नहीं रखेगा। नेक्स्ट आता है न्यूक्लियोलस किसके उत्पादन में मुख्य भूमिका निभाता है? तो आर आर एन ए के उत्पादन में मुख्य भूमिका निभाता है। नेक्स्ट आता है डीएनए की किस दिशा में संश्लेषण में ओकाजा ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनते हैं? तो पाँच से तीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है डाइको टीनियाइड एल्ब्यूमिनस जीव बीज है तो कौन सा है? ये सोयाबीन का है। और दोस्तों चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। पौधों में ड्रोट टॉलरेंस से संबंधित अमीनो अम्ल है तो ड्रॉट टॉलरेंस मतलब कि सूखा से जो टॉलरेंट है, सूखा के प्रति अवरोधी, तो ये प्रोलीन है। नेक्स्ट आता है बाजरे में बीज गुणन अनुपात होता है तो कितना होता है? एक अनुपाते दो सौ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक कोशिका के संश्लेषण में अवरोधक है? तो ये आक्सी आक्सामाइसिन या रिस्कोकैटिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि रैपसीड अरहर संकर मक्का ज्वार जूट में बीज गुणन होता है तो एक अनुपाते सौ होता है। नेक्स्ट आता है हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण होता है तो क्लोरोप्लास्ट में हरित लवक में होता है। नेक्स्ट आता है कोशिका झिल्ली में के संश्लेषण में रोधक है तो कौन रोधक है? तो पॉलीमिक्सिस, ग्रेमिसिडीन और टायरोसिडीन सभी, तो उपयुक्त डी ऑप्शन राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है एम आर एन ए संश्लेषण रोधित है, रोधक है तो कौन है? तो इसमें दोस्तों क्वेश्चन का आंसर मैंने लगाया नहीं है, तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है तो कौन सा है? राइबोसोम्स है। कौन सा है इसमें से? तो इसमें राइबोसोम्स है। और दोस्तों आज की वीडियो में बस इतने ही पचास क्वेश्चन थे और मिलता हूँ जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।